दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Current Affairs Funda के यूट्यूब चैनल पर। आपको बता दूं, अभी एसएससी ने जीडी का notification निकाला हुआ है और यहां पर छब्बीस हजार वैकेंसीज हैं। काफ़ी बड़ा notification है और लोग इसके लिए तैयारी भी स्टार्ट करते हैं। क्या-क्या इसका प्रोसेस है, कैसे कैसे एग्जामिनेशंस की तैयारी करनी है, वो सारी जो रूपरेखा है वो मैं यहाँ पर आपको बहुत ही सिंप्लीफाई तरीके से बताने वाला हूँ। अब देखो, जो वैकेंसीज है उसमें क्या-क्या शामिल है। एक तो सीएपीएफ शामिल है। सीएपीएफ का मतलब होता है सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस, और इसके साथ में एसएसएफ है और राइफलमैन जीडी है और असम राइफल्स हैं। तो इन सभी का एक जो कॉमन एग्जाम होता है ना, कांस्टेबल जीडी, वो इस फॉर्मेट में एसएससी इसको कंडक्ट कराता है, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। अब इस पूरे एग्जामिनेशंस में जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो किस तरीके से होता है। सबसे पहले आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा। जब आप प्री का एग्जाम दे लोगे उसके बाद आपका फिजिकल का होगा, ठीक है। फिजिकल के साथ में आपका मेडिकल और आपका डीबी वाला प्रोसेस जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं, ये चीज़ हो जाएगी। फिर मेरिट निकलेगी, आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। इसमें ऐसा नहीं होता है कि पहले प्री होता है, फिर आपका मेंस होता है, फिर आपका डिस्क्रिप्टिव है, ऐसा कुछ नहीं है। तो एसएससी सीजीएल से बहुत हटकर ये SSC GD का एग्जामिनेशन होता है और जो भी कैंडिडेट्स इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैं यहाँ पर आपको एक एक चीज़ बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले जो ये फॉर्म है ये कितने दिनों के लिए यहाँ पर निकाले गए हैं, चौबीस ग्यारह दो हज़ार तेईस से इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक केवल फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। तो लगभग आपको एक महीने सात दिन का आसपास टाइम आपको मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। लास्ट डेट यही है, इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक आप अपने फॉर्म को फिल कर लो। S S C dot N I C dot in इस वेबसाइट पर आपको जाना है, सारी डिटेल आपको फॉर्म भरने की यहाँ पर मिल जाएगी। लेकिन हाँ, वैकेंसीज क्या है, कैसे हैं, तो उसके अंदर वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें जो आपका एग्जाम होगा ना वो कंप्यूटर बेस्ड होगा, ठीक है। तो 1.3 में यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है कि ऑफलाइन ओएमआर सीट वाला कोई चक्कर नहीं है, आपको ऑनलाइन एग्जामिनेशन यहाँ पर देना है। और इसमें जो आपका है ना इंग्लिश और हिंदी, इसके अलावा तेरह रीजनल लैंग्वेजेस हैं, उसमें भी आपका पेपर आएगा। जैसे कोई गुजरात से गुजराती उसको क्वेश्चन आता है, गुजरात में ही वो सब कुछ पढ़ा लिखा है, तो गुजरात आप एज अ रीजनल लैंग्वेज यहाँ पर है और आप गुजराती में पेपर अपना दे सकते हो क्वेश्चन को चेंज करके, ठीक है। तो आपके लिए लैंग्वेज कंपेटेबिलिटी काफ़ी आसान यहाँ पर रखी गई है, ठीक है। इसके बाद जो पे स्केल देखोगे तो वो है थ्री, यहाँ पर इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ वाला पे स्केल है। वैकेंसीज के बारे में बताया गया कि बीएसएफ में देखो मेल और फीमेल दोनों की अलग अलग वैकेंसीज हैं। आप देखेंगे बीएसएफ में मेल की आई हैं टोटल 5211, जिसमें category unreserved, EWS, OBC, SC, ST, जो जिस कैटेगरी का है उसकी वैकेंसीज यहाँ पर आई हैं। फीमेल की यहाँ पर नौ सौ तिरसठ, अगर टोटल देख लोगे बीएसएफ में तो ये है छः हज़ार एक सौ चौहत्तर। ऐसे करके सीआईएसएफ में है, सीआरपीएफ में है, SSB, ITBP, Assam rifles, SSF, तो इन सब में मिलाकर आपकी टोटल हो गई छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस। ये टोटल वैकेंसीज आपकी हैं, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट आ जाओ, ये वैकेंसीज जो है टेंटेटिव है। Any change in the number of vacancies will be intimated through the website of the commission. अगर कोई चेंज होता है, बढ़ती है घटती है, तो आपको एसएससी की वेबसाइट पर फर्दर आगे बता दिया जाएगा। कौन कौन फॉर्म भर सकता है? भारत के सभी नागरिक इस फॉर्म को भर सकते हैं। Nationality citizen, candidate must be the citizen of India, Bharat का नागरिक होना चाहिए। और जो वैकेंसीज हैं सीएपीएफ में, एआर में, स्टेट यूटी एरिया में, ठीक है, तो कैंडिडेट को अपना जो डोमिसाइल है, पीआरसी है, वो यहाँ पर सबमिट करना पड़ेगा, अपना डोमिसाइल जहाँ पर आप अप्लाई जिसके लिए कर रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। age limit का यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है कि 18 साल मिनिमम है और 23 साल जो है वो मैक्सिमम यहाँ पर है। देखो जो फोर्सेस वगैरह के एग्जाम होते हैं ना, इसमें यही रहता है इनका, ठीक है। 18 से बिल्कुल यूथ को ये लोग यहाँ पर एक नया शेप देते हैं, उसको ही यहाँ पर ये रिक्रूट हायर करते हैं, ठीक है। तो 18 से 23 है और इसमें मेंशन कर रखा है कि 2/11/2001 से not have been born earlier than, ठीक है, और 1/1/2006 के बाद का नहीं होना चाहिए, तो वही बंदे केवल यहाँ पर फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। तो ये वाली चीज़ यहाँ पर गाइस आपकी हो जाती है। और बाकी एस सी एस टी है ना, इसमें रिलैक्सेशन प्रॉपर आपको मिलेगा। तो एस सी एस टी का जो रिलैक्सेशन है वो भी यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है कि जैसे 5 साल है, ओ बी सी है तो 3 साल है, एक्स सर्विसमैन होगा तो 3 साल मिलेगा उसको। तो ये आपके लिए एडिशनल होगा अगर आप इस चीज़ में आते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आपकी जो ज़रूरत इन्फॉर्मेशन है वो मैं आगे आपको बता रहा हूँ। थोड़ा सा और हम अगर स्क्रॉल करेंगे तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में मेंशन कर रखा है केवल केवल 10वीं पास होना चाहिए। कोई भी कैंडिडेट अगर मैट्रिकुलेशन और 10th class का एग्जामिनेशन उसने किसी बोर्ड यूनिवर्सिटी जो भी है रिकॉग्नाइज उससे अगर उसने कर रखा है तो इसका मतलब वो यहाँ पर फॉर्म भर सकता है। मतलब 18 से 23 साल एज हो गई और 10वीं पास हो गए तो आप यहाँ पर नौकरी के लिए एलिजिबल है। इसके अलावा कोई और क्राइटेरिया यहाँ पर नहीं रखा गया है, ठीक है, ज़्यादा मत्था पच्ची नहीं है। ये है एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट कि incentive to NCC certificate holders. ये क्या चीज़ है मैं आपको बता रहा हूँ। देखो तीन तरीके के सर्टिफिकेट होते हैं, एक ए होता है, बी होता है, सी होता है। सी सबसे बड़ा सर्टिफिकेट होता है। तो अगर आपके पास एनसीसी का सी ग्रेड का सर्टिफिकेट है तो 5% आपको मैक्सिमम मार्क्स मिलेंगे एग्जामिनेशन में, बोनस, इंसेंटिव बोनस मिल जाएगा। अब ये होता क्या, जैसे अगर आपका 160 नंबर का एग्जाम हो गया, ठीक है, तो 160 का आप 5% निकालोगे, 8 नंबर निकल कर आ जाएगा, 8 मार्क। तो अगर आपके पास में एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है और आपके नंबर आ गए 100, तो इसमें 8 नंबर आप और बोनस वाले जोड़ लें सर्टिफिकेट के, अब आपका टोटल हो जाएगा 108, ठीक है। तो टोटल मार्क्स का 5% आपको बोनस मिलता है, यहाँ पर टोटल का 3%, तो यहाँ पर 4.8 मार्क्स आपके इंक्रीज हो जाएंगे जो बी वाले में होगा, ठीक है। और जिसके पास में ए वाला होगा उसका 2% होगा, तो ये 3.2 मार्क्स आपके इंक्रीज हो जाएंगे आपके टोटल में अगर आपके पास में सी बी ए सर्टिफिकेट है, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर क्लियर हो गई। अप्लाई करने के लिए S S C dot N I C dot in पर आपको जाना है और केवल केवल 100 रुपये का फीस यहाँ पर इन्होंने रखा है। जो वुमेन कैंडिडेट हैं उनको कोई भी पैसा नहीं देना है, उनके लिए फॉर्म फ्री है। और S C के लिए भी फॉर्म फ्री है, एसटी के लिए भी फॉर्म फ्री है। जितने भी मेल कैंडिडेट्स होंगे, ठीक है, मतलब उनको सौ रुपये देने, साथ में जो अनरिजर्व है, ओबीसी है और ईडब्ल्यूएस है, तो इन सभी के लिए सौ सौ रुपये यहाँ पर देना है। लेडीज़ फ्री है, तो ये चीज़ है यहाँ पर। फ़ी आप लोग अपना भीम यूपीआई वगैरह वेबसाइट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप पे कर सकते हैं। किसी कैफ़े वाले भैया से भी मिलकर आप फॉर्म को भरवा सकते हैं। सेंटर आपके अलग अलग जगह पर है, सेंटर कोड अगर आप देखना चाहें देख सकते हैं। एक बार मैं आपको ये बता दे रहा हूँ कि पेपर आपका आएगा कैसे। जो स्कीम की बात अगर आप करोगे तो आपका जो पार्ट ए है इसमें जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग आएगी, ठीक है आपकी। तो ये 20 क्वेश्चन 40 नंबर के होते हैं यहाँ पर, ठीक है। फिर आपका जो जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस जो करंट अफेयर्स है ये 20 नंबर का आता है, 40 नंबर के, 20 क्वेश्चन 40 नंबर के। एलिमेंट्री मैथमेटिक्स आएगी जो बिल्कुल टेंथ लेवल की होगी, तो 20 क्वेश्चन आएंगे, 40 नंबर के होंगे। इंग्लिश भी आपका 20 क्वेश्चन 40 नंबर के, तो ये हो जाता है 160 नंबर का पूरा पेपर आपका, ठीक है। 160 नंबर के सारे क्वेश्चन आपके टोटल हो जाते हैं यहाँ पर। और जितने भी क्वेश्चन हैं ये सारे ऑब्जेक्टिव होंगे, ठीक है। तो कंप्यूटर पे आपको बिल्कुल इंग्लिश और हिंदी के अलावा तेरह अलग अलग रीजनल लैंग्वेजेस में मिलेगा, आप कन्वर्ट करके अपने क्वेश्चन को देख सकते हैं। हाँ, एक क्वेश्चन सही करोगे तो आपको जैसे कि यहाँ पर आपने देखा कि 20 क्वेश्चन है 40 नंबर के हैं, तो एक क्वेश्चन दो नंबर का हो गया, ठीक है। एक क्वेश्चन सही करा तो आपको दो नंबर मिल गए। लेकिन अगर आपने गलत कर दिया तो 25 परसेंट जीरो पॉइंट टू फाइव आपका डिडक्ट भी हो जाएगा, ठीक है। तो दो नंबर का जब क्वेश्चन है तो पॉइंट फाइव जीरो आपके नंबर कट जाएंगे, डिडक्ट होंगे अगर आपने गलत कर दिया, ठीक है। एक क्वेश्चन गलत करने पर पॉइंट फाइव जीरो कटेगा आपका। तो ये वाली चीज़ है। बाकी सिलेबस आप लोग एक बार देख लीजिएगा, मैं एक सेपरेट वीडियो बनाकर आपको सिलेबस बता दूंगा। जो एसएससी सीजीएल में जो आपका जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग का सिलेबस है वो यही रहेगा, और साथ में आपका जो जीए जीके है वो करंट इकोनॉमिक ये लुसेंट वगैरह पढ़ते हो, इससे आपका काम चल जाएगा। मैथ्स में आपका जो एडवांस मैथ है वो यहाँ पर आती नहीं है, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स रहती है, बट साथ में एक मेंसुरेशन आपका यहाँ पर ऐड हो जाता है, तो वो चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखना, उसके क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो बेसिक जो फंडामेंटल है अरिथमेटिक का वो आपसे पूछा जाता है। और इंग्लिश और हिंदी लिखा है candidates ability to understand basic Hindi English and his basic comprehension would be tested, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर है। बाकी आपका फिजिकल स्टैंडर्ड पीईटी का एक टेस्ट होगा। पीईटी में यहाँ पर डायमेंशन लिखा है कि मेल के लिए फीमेल के लिए रिमार्क्स कितनी है। रेस होगी पाँच किलोमीटर के चौबीस मिनट में, फीमेल के लिए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर आठ मिनट में, ये एट एंड हाफ मिनट्स में ये लिखा है। For the candidate other than those belonging to Ladakh region, ठीक है। तो इन लोगों के लिए यहाँ पर ये है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट एक बार कर लो, समझ लो, ठीक है। बहुत ईजी है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। फिजिकल टेस्ट जो आपका होता है पीएसटी, इसमें मेल के लिए 170 सेंटीमीटर हाइट है, फीमेल की 157 हाइट है, तो वो लोग यहाँ पर एलिजिबल हैं, ओके।
तो यही है फॉर्म और बाकी भर दीजिएगा। और बाकी कोई डाउट आएगा तो मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा syllabus के ऊपर और बाकी चीज़ों के ऊपर, ताकि आपकी इन चीज़ों को भी कवर किया जा सके। और हाँ, Current Affairs Funda का मोबाइल एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड कर लेना, वहाँ पर आपको जो हमारा जनरल अवेयरनेस है ना करंट अफेयर्स वाला, वो हम आपको प्रोवाइड पूरा करा देंगे बहुत ही डेप्थ में, एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा अगर आप हमारी डेली classes को देख रहे हैं तब, ठीक है। Thank you so much guys, have a good day all of you once again, we will meet in the next video.